हे एवरीवन, मैं हूं प्रिंस desi programmer से और स्वागत है आप सबका फ्लटर की एक और नई वीडियो में, जहां पे हम बात करने वाले हैं material drawers के बारे में। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, हमारे पास एक बहुत ही basic application up and running है। मेरे पास इस ऐप में फिलहाल कुछ भी नहीं है, बस एक ऐप बार है जहां पर एक टेक्स्ट है जो कि ड्रॉवर, और बॉडी में सेंटर में एक फ्लटर का लोगो है जिसको मैंने थोड़ी साइज दे रखी है। अब बात करते हैं ड्रॉवर की, तो ड्रॉवर को यहाँ पे इंसर्ट करना काफ़ी सिंपल है। सबसे पहले देखते हैं कि हम बेसिक ड्रॉवर को कैसे इंसर्ट करते हैं। ड्रॉवर अवेलेबल होता है हमारे स्कैफोल्ड में। जैसे हमारे पास ऐप बार होता है, बॉडी होता है, वैसे ही हमारे पास एक ड्रॉवर का भी ऑप्शन है। तो ड्रॉवर, और जो हमारा ड्रॉवर होगा वो हो जाएगा एक ड्रॉवर। ओके, एक ड्रॉवर क्या स्मॉल डी से, एक ड्रॉवर कैपिटल डी से। जैसे हम इसे सेव करेंगे, हमें अपने ऐप में ये तीन वर्टिकल लाइंस दिखेंगी, जिन पर अगर मैं क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं साइड से एक ड्रॉवर हमें दिख रहा है। यह है सिंपल सा ड्रॉवर। अब फ्लटर में हमें एक एंड ड्रॉवर भी मिलता है जिसे यूज़ करके हम इस ड्रॉवर को ऑपोजिट साइड से खोल सकते हैं। तो अब ये देख सकते हैं आप, ये ऑपोजिट साइड से खुलेगा, जो कि आइडियली हम अपने एप्लीकेशंस में नहीं देखते हैं। फिलहाल यहाँ पे बात सेम होगी, बस हम यहाँ पे एंड ड्रॉवर को नहीं यूज़ करके ड्रॉवर को ही यूज़ करते हैं। अब इसके बाद हमारे ड्रॉवर के अंदर जो काफ़ी हमारे सारे एलिमेंट्स होंगे, यहाँ पे एक तो एलिवेशन है जो कि हम सब जानते हैं क्या करता है, की है जिसे यूज़ करते हैं हम ताकि हम इस फ्लटर को दूसरे हम इस अपने ड्रॉवर को स्कैफोल्ड पे क्लिक करने पे खोल सकते हैं, फिर दूसरी चीज़ों के लिए यूज़ करते हैं। जिस चीज़ के बारे में हम बात कर रहे हैं यहाँ पे वो है कि अपने फ्लटर में एलिमेंट्स कैसे डालेंगे, जो कि है चाइल्ड को यूज़ करके। तो फ्लटर में जो चाइल्ड होगा यहाँ पे, जो ड्रॉवर में चाइल्ड है, यहाँ पे बहुत सारे हमारे एलिमेंट्स होंगे। ऑब्वियसली जैसा कि हम देख सकते हैं सिंपल ये कॉलम होगा, तो कॉलम में हमारे ड्रॉवर के बहुत सारे एलिमेंट्स होंगे। आइडियली हम अपने ड्रॉवर के एलिमेंट्स को तीन पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो हमारे यहाँ पे हेडर होता है जहाँ पे हमारे ड्रॉवर के आइटम्स होते हैं। उसके बाद यहाँ पे बीच में बॉडी होती है जहाँ पे और बहुत सारे आइटम्स होते हैं, और लास्ट में एक एंड होता है जहाँ पर एंड में एक फुटर नोट जैसा आइटम होता है। हम यहाँ पर उसे तीन पार्ट में ही डिवाइड करके देखने वाले हैं। फर्स्ट पार्ट जो कि ड्रॉवर हेडर, ये हम कैसे क्रिएट करते हैं, तो या तो आप सिंपली जो चाइल्ड हमारा कॉलम है जहाँ पर हमें एक चिल्ड्रन होगा विजिट का, और जो ड्रॉवर हेडर होगा इसे हम सिंपली ड्रॉवर हेडर करके कॉल कर सकते हैं, और ये हमें एक ड्रॉवर का हेडर देता है। अब ये drawer header custom drawer header है जिसे यूज़ करके हम अपने ड्रॉवर हेडिंग के एलिमेंट्स बना सकते हैं। ठीक है, तो अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और इस ड्रॉवर हेडर को चाइल्ड को टेक्स्ट करूँ और कुछ टेक्स्ट डाल दूँ, let's say custom header, save करते हैं, तो यहाँ पे देखेंगे कि हमें कस्टम हेडर टेक्स्ट यहाँ पे दिख रहा है, क्योंकि ये हमारा कस्टम ड्रॉवर हेडर है। अब आइडियली जितने भी गूगल टाइप एप्लीकेशंस होते हैं उसमें हम देखेंगे कि हमें एक यूज़र अकाउंट हेडर मिलता है, और ये हेडर फ्लटर में बनाना काफ़ी ईजी है क्योंकि इसके लिए हमें कुछ अलग से करने की कोई ज़रूरत नहीं है। हमें बाय डिफ़ॉल्ट इसका ऑलमोस्ट सारा कोड मिलता है, बस वहाँ पे अपनी वैल्यूज़ पुट करनी है। वो कैसे यूज़ करते हैं हम, उसके लिए हमें यूज़ करना होता है यूज़र अकाउंट drawer हेडर का। आप देख सकते हैं हमें यह बड़ा सा कोड मिल गया, ठीक है। अब यहाँ पे जो हमारे पास ऑप्शंस उसकी अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहले हमारा अकाउंट का नेम हो गया जो कि let's say एक टेक्स्ट है और let's say इस अकाउंट का नेम है फ्रेंड्स। अब देखेंगे कि हमें काफ़ी सुंदर से एक अकाउंट का यहाँ पे नेम दिखेगा, ठीक है। और ये जो कस्टम हमारा बाय डिफ़ॉल्ट कलर है उसे एक्सेस कर लेता है। दूसरी चीज़ होती है हमारी अकाउंट की ईमेल। तो अकाउंट का ईमेल अगेन एक टेक्स्ट होगा, यहाँ पे मैं कुछ भी डाल देता हूँ, me at Gmail dot com, save कर लेते हैं और ये अब देख सकते हैं हम अपने अकाउंट का मेल दिख रहा है। तीसरी चीज़ अकाउंट का फोटो, अकाउंट का पिक्चर होगा जो कि होता है करंट अकाउंट पिक्चर, जो करंट अकाउंट है उसका पिक्चर आप कुछ भी कर सकते हैं। Let's say एक सर्कल एवटार रहेगा, फिलहाल यहाँ पे मेरे पास कोई इमेज नहीं है तो मैं बस इस सर्कल एवटार को जो चाइल्ड दूंगा वो let's say कि एक सिंपल सा टेक्स्ट है। टेक्स्ट में हम इसे कैपिटल पी डाल देते हैं। देख सकते हैं कि सर्कल एवटार में कैपिटल पी दिख रहा है। बैकग्राउंड कलर देखने में अच्छा नहीं है तो हम बैकग्राउंड कलर चेंज कर देते हैं और ये हो जाएगा कलर्स डॉट वाइट। अब देखने में काफ़ी सुंदर लग रहा है, राइट। इसके अलावा जो हमें ऑप्शन दिखता है वहाँ पे वो है अदर अकाउंट पिक्चर्स का। तो जो हमारे अदर अकाउंट पिक्चर्स हैं ये एक लिस्ट ऑफ विजिट होंगे। अगेन अगर हम यहाँ पे ये जो सेम सर्कल एवटार का कोड था इसे हम यहाँ पे पेस्ट कर दे तो हमारा काम एक्चुअली बन जाएगा। इसे मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ और नीचे जाके इसे पेस्ट कर देते हैं। सेव करता आप देख सकती है अदर अकाउंट पिक्चर हमें यहाँ पे दिख रहा है। Last but not the least यहाँ पे एक लास्ट ऑप्शन होता है हमारे पास, वो होता है डिटेल दिखाने का सेक्शन। तो आप देख सकते हैं ये ऑन डिटेल प्रेस्ड करने पे क्या होता है कि हमें एक ऑन डिटेल वाइड कॉल बैक मिलता है। Let's say ये कॉल बैक अभी एम्प्टी है तो यहाँ पर देख सकते हैं एक छोटा सा एरो दिख जाएगा, इसे क्लिक करेंगे तो यार हम इसे टॉगल कर सकते हैं। तो अगर आप चाहें तो यहाँ पे हम बिल्ड कर सकते हैं और इस कॉलम में जो हमारे फिलहाल एग्जिस्टिंग एलिमेंट्स उन्हें हटाकर यूजर स्पेसिफिक और भी डेटा शो कर सकते हैं। फिलहाल इसे मैं यहाँ पे ऐसे हटा देता हूँ और ये हमारा सिंपल सा अकाउंट हेडर। इसका जो चीज़ हमें मिलती है अकाउंट हेडर के बाद वो है सिंपल सा लिस्ट आइटम्स, जिसे यूज़ करने का यहाँ पे सबसे सिंपल और आसान तरीका होता है। इसे हम यूज़ करते हैं लिस्ट टाइल को यूज़ करके। अब लिस्ट टाइल में हमें काफ़ी ऑप्शन मिलते हैं। यू आई बनाने का एक तरीका है कि हम लीडिंग में एक आइकन डाल देते हैं और let's say leading में एक आइकन डाल दिया मैंने। Let's say ये है आइकन्स डॉट कॉन्टैक्ट्स और जो टाइटल है यहाँ पे उसमें मैंने एक टेक्स्ट डाल दिया और टेक्स्ट को भी नाम मैंने दे दिया let's say contacts. तो ये हमारा एक सिंपल सा लिस्ट टाइल तैयार है, ठीक है। एक पीछे एक आइकन है, लीडिंग में एक आइकन है और आगे एक टेक्स्ट है। अब इन दोनों के बीच में थोड़ा सा स्पेस होता है, तो कई बार लोग क्या करते हैं इस लीडिंग को हटा के इस टाइटल में ही एक रो ले लेते हैं और उस रो को दो एलिमेंट देते हैं, एक आइकन और एक टेक्स्ट। वैसे क्या होती है बीच का जो स्पेसिंग है वो घट जाती है, बट अगेन ये पूरी तरह से आप पर डिपेंड करता है। अगर आप ये चाहते हैं कि आपको एक टेक्स्ट दिखे और जो आइकन है वो एंड में दिखे, तो ऐसे में हम लीडिंग नहीं यूज़ करके ट्रेलिंग यूज़ करते हैं। और यहाँ पर भी सेम कॉन्सेप्ट है, अगर मैं इस आइकन को ट्रेलिंग में डाल दूँ तो ये आइकन हमें अपने एंड में दिखेगा। पेस्ट करते हैं, सेव करते हैं और अब ये आइकन हमें एक एंड में दिख रहा है। लिस्ट ट्रेलिंग की खास बात यह है कि हमें एक ऑन टैप मिलता है। ऑन टैप पे हम क्या करते हैं, कोई भी अपना फंक्शन कॉल बैक कर सकते हैं। Let's say मैं इसे सिंपली प्रिंट कर दे रहा हूँ कि लिस्ट टाइल टैप्ड, सेव करते हैं। और अगर आप अपने इस डीबग कंसोल पे ध्यान दें, इसमें क्लिक करेंगे तो हमें मिल रहा है list tap list tile pressed. और भी यहाँ पे तरीके हैं जिसे यूज़ करके आप यूज़र को ये दिखा सकते हैं कि वो इस पर प्रेस कर या सेलेक्टेड एंड ऑल, जिसके लिए यहाँ पे लिस्टर में ऑप्शन देता है इनेबल्ड, जिससे ये पता चलता है कि ये इनेबल्ड है या नहीं। तो अगर मैं कर दूँ ट्रू तो यह भी इनेबल्ड हो जाता है। ये एक्चुअली स्टेट मैनेजमेंट के लिए है। और उसके अलावा एक और हमारे पास स्टेट मैनेजमेंट के लिए है जो कि है सेलेक्टेड। अगर मैं सेलेक्टेड ट्रू करूँ तो जो हमारा कलर है वो कलर हमें इस लिस्ट आइटम को मिल जाता है। तो ये ऑप्शंस भी हम आसानी से यूज़ कर सकते हैं। वैसे करके मैं जितने मन उतने लिस्ट टाइल्स यहाँ बना सक बना सकते हैं। मैं सिंप्लिसिटी के लिए इसी लिस्ट को मल्टीप्लाई कर दे रहा हूँ, यानी कि कॉपी एंड पेस्ट कर दे रहे हैं आसान भाषा में कहे तो, और ट्रेलिंग को हम हटा देते हैं। फाइन, ये देखते हैं हम दिख रहा है कॉन्टैक्ट्स कॉन्टैक्ट्स। अब एक और आइडल तरीका यहाँ पे क्या होता है, हम यहाँ पे कई बार एक डिवाइडर भी यूज़ करते हैं। उसे क्या उसे यूज़ करना भी काफ़ी आसान है। हमें बस यूज़ करना है डिवाइडर और हमें एक डिवाइडर यहाँ पे दिख जाएगा, एक छोटी सी लाइन जो कि इसे डिवाइड करेगा। अच्छा, जो यहाँ पे एक एक्चुअल कॉन्सेप्ट की आने की बात हम करें तो वो ये होगा कि कैसे कि हम इसे कैसे फुटर में किसी अपने विजिट को दिखाएं। और ये काम कैसे करते हैं, तो फुटर में हमें कोई विजिट दिखाना है। यहाँ पे हम चाहते हैं कि let's say कि जरूरी नहीं है कि हर बार हमारे पास इतने सारे लिस्ट टाइल्स अवेलेबल हो कि ये पूरी तरह से फिल हो जाए। तो ऐसे हम क्या करते हैं, फुटर में किसी विजिट को दिखाते हैं जिसके लिए हम यूज़ करते हैं आप एक्सपैंडेड विजिट को। तो हम बोलते हैं एक्सपैंडेड, और एक्सपैंडेड में हमें जो अभी चाइल्ड नहीं देना है, जो एक चीज़ हमें यहाँ पे एक्सपैंडेड में देनी है चाइल्ड, जो कि रहेगा एक और आइटम जो कि है अलाइन, जिसका चाइल्ड रहेगा, जिसमें दो ऑप्शन हमें मिलते हैं बेसिकली, एक अलाइनमेंट और एक चाइल्ड। तो जो अलाइनमेंट है वो हम सेट कर दे रहे हैं अलाइनमेंट डॉट बॉटम, और बॉटम सेंटर कर देते हैं। कोई बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा एक्चुअली, पूरा ब्लॉक को इस को वैसे भी घेर लेगा। और जो चाइल्ड है उसे हम अगेन बोल देते हैं कि हमारा एक लिस्ट टाइल है। मेरे पास पहले से यहाँ पे लिस्ट टाइल अवेलेबल है, तो फिर से हम इसे कोड नहीं करते हैं, कॉपी करते हैं और यहाँ पे पेस्ट करते हैं, सेव करते हैं और देख सकते हैं कि हमें बॉटम में एक लिस्ट टाइम दिख रहा है। इसे हम यूजुअली आप देखते होंगे कि हमें यहाँ पर let's say हमें कोई बग रिपोर्ट करने का ऑप्शन देना है, तो ये हो गया बग रिपोर्ट और ये हो गया बग, सेव हो गया। काफ़ी सिंपल, इजी पीजी। और इस चीज़ को क्लियर करने के लिए कि ये हमेशा काम करे, हम अपने कॉलम में बोलते हैं कि जो हमारा मेन एक्सिस का साइज़ है इसे हम कर देते हैं मेन एक्सिस डॉट मैक्स। तो अब ये हमारा सिंपल सा जो कोड है फ्लटर का, इसमें हमने एक फ्लटर के ड्रॉवर को इम्प्लीमेंट कर लिया। ड्रॉवर को ओपन करने के दो तरीके हैं, या तो हम इस आइकन पे क्लिक करें या फिर सिंपली यहाँ से ड्रैग करें, हमारा ड्रॉवर ओपन हो जाएगा। खास बात क्या है अभी, अब देखते हैं कि हम दूसरे पेज में कैसे नेविगेट कर सकते हैं। अब इसके लिए हमने ऑलरेडी नेविगेशंस की बात तो की है। इशू यहाँ पे ये होगा कि अगर हम दूसरे पेज में नेविगेट करेंगे तो क्या ये ड्रॉवर अवेलेबल रहेगा कि नहीं। सिंपल आंसर है नहीं रहेगा। तो ऐसे हम क्या कर सकते हैं, हमें या तो इस कोड को बार बार कॉपी करके पेस्ट करना होगा, जो कि बिल्कुल भी ऑप्टिमाइज तरीका नहीं है। तो हम एक अलग सा क्लास बना लेते हैं, एक अलग सा ड्रॉवर विजिट बना लेते हैं और हर जगह हम उस ड्रॉवर विजिट को सिंपली कॉल कर लेते हैं। कैसे करते हैं, तो पहले मैं लिब में एक और फाइल बना लेता हूँ, let's say page two dot dart, जिसमें हम सिंपल सा फ्लटर कोड लिख लेते हैं एक दूसरे पेज के लिए, और फिर हम ये देखते हैं कि हम इस चीज़ को कैसे इंप्लीमेंट करते हैं। तो अब मेरे पास पेज टू का कोड रेडी है। अब मुझे बस इसे अपने मेन डॉट डार्ट में कॉल करना है, जिसके लिए मैं क्या करता हूँ, जो हमारे ड्रॉवर का जो फर्स्ट एलिमेंट है जो कि है कॉन्टैक्ट्स, इसे मैं चेंज कर देता हूँ, इसे हम पेज कर देते हैं और इसको टैप करने पे सिंपली कुछ प्रिंट करने की जगह हम अपने नेविगेटर को कॉल करेंगे, जो कि हमें नेविगेट करने में मदद करेगा, जिसे हम करते हैं navigator dot of context dot push. Replace नहीं कर रहे हैं हम, सिर्फ पुश कर रहे हैं। और यहाँ पे हमें चाहिए एक मटेरियल पेज राउट, जो कि एक बिल्डर लेगा, और ये मैं कर रहा हूँ नेक्स्ट पेज में ऑब्वियसली। सो जो बिल्डर है ये हमारा फिर से कॉन्टेक्स्ट लेगा और हम यहाँ पे रिटर्न कर रहे हैं जो हमारा सेकंड पेज है वो। तो पेज न्यू उसका नाम था और that's it, easy peasy, काफ़ी सिंपल है। अब अगर मैं इस पर क्लिक करूँ तो आप देख सकते हैं कि हम अपने इस न्यू पेज में चले गए हैं। बैक करेंगे तो फर्स्ट पेज में आ जाएंगे, जिसका मतलब ये है कि हमारे न्यू पेज में ये ड्रॉवर अवेलेबल नहीं है। तो कई बार क्या होता है, हम चाहते हैं कि ये ड्रॉवर हर पेज में अवेलेबल हो। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं, अपने ड्रॉवर को एक अलग से क्लास में डाल सकते हैं, एक अलग से फाइल में डाल सकते हैं और उसे हर जगह कॉल कर सकते हैं। जिसके लिए मैं क्या कर रहा हूँ, अपने लिब में एक फाइल बना रहा हूँ, let's say my drawer dot dart, और यहाँ पे मैं एक क्लास बना रहा हूँ, let's say stateful या स्टेटलेस, जो आप अपने यूज़ की इसके अकॉर्डिंग बना सकते हैं। अब कितने लोगों को ऐसा लगता है कि स्टेटफुल में दो क्लासेस है तो ज़्यादा दिक्कत होगा, स्टेटलेस में सिंगल क्लास है तो कम दिक्कत होगी। तो let's say मैं यहाँ पे एक स्टेटफुल विजिट ही बना लेता हूँ, इसे मैं नाम दे देता हूँ माई ड्रॉवर, और यहाँ पर हम एक कंटेनर रिटर्न करने के बजाय ड्रॉवर रिटर्न कर देते हैं। अब अगेन हमने यहाँ पे ड्रॉवर रिटर्न किया है तो हमें अपने मेन डॉट डार्ट में जाके सारे ड्रॉवर कोड को यहाँ से हटाना होगा। तो यहाँ पे इस ड्रॉवर का चाइल्ड कॉलम था जिसे हम यहाँ से पूरी तरह से हटा देते हैं और यहाँ पे इस कॉलम तक कॉपी कर लेते हैं।
यहाँ आते हैं, इसे पेस्ट कर देते हैं। कोई एरर यहाँ पे नहीं दिखना चाहिए, एक सिंगल एरर सिंगल एरर है कि ये न्यू पेज यहाँ पे हमने इंपोर्ट नहीं किया, ऑब्वियसली इंपोर्ट कर लेते हैं। अब यहाँ पे कोई एरर नहीं है। मेन डॉट डार्ट में जाते हैं, ये सारा कोड हमने क्या किया, हटा दिया। अब यहाँ पे मैं इस ड्रॉवर को नहीं कॉल कर रहा हूँ, मैं कॉल कर रहा हूँ माई ड्रॉवर को, ईजी पीजी। अब यहाँ पर भी हमें अपना ये सिंपल सा ड्रॉवर दिख रहा है जो मेरा मेन पेज है उसमें। पेज टू में भी जाते हैं और यहाँ पे ऐप बार के बाद मैं बोल रहा हूँ कि एक ड्रॉवर चाहिए जो कि होगा माई ड्रॉवर। सेव कर लेते हैं। अब अगर हम पेज टू में नेविगेट करेंगे तो पेज टू में भी हमें अपना ड्रॉवर दिख रहा है। अब यहाँ पे अगेन आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हैं, स्टेट मैनेजमेंट को यूज़ करके ये बता सकते हैं कि आप कौन से पेज पर हैं, ताकि पेज टू पे कोई इसे क्लिक नहीं करे, क्योंकि कोई मतलब नहीं बनता ना बार बार पेज टू में जाने का। और बहुत सारी चीज़ें हम कर सकते हैं यहाँ पे। अब काफ़ी सिंपल है, ये हमारा हो गया न्यू पेज, ये हमारा हो गया फर्स्ट पेज, ठीक है। तो ड्रॉवर पेज और ये यहाँ पे हो गया हमारा सेकंड पेज, और दोनों पेज में ड्रॉवर अवेलेबल है। हमें बहुत ज़्यादा कोड भी नहीं लिखना पड़ा और सारा काम बन गया। यू आई की बात करें तो हम जैसा वैसा यू आई बना सकते हैं। आइडियली बहुत सारे लोग इस यूज़र अकाउंट हेडर को ही यूज़ करते हैं, बट स्टिल अगर आप चाहते हैं तो कस्टम हेडर को यूज़ कर सकते हैं। काफ़ी सिंपल था, ड्रॉवर हेडर अपना कस्टम कोड जो कि एक बॉक्स जैसा है, एक कंटेनर के अंदर जो कोड लिखना है वो हम लिख लेंगे। तो फिलहाल बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे दूसरी वीडियो में जहाँ पर फिर से बात करेंगे ऐसे ही फ्लटर के बारे में।